एक पब्लिक नोटिस जारी हुआ है CTET के वेबसाइट पर, जिसमें ये बताया गया है कि 11, 18 और 24 तारीख को जिन भी बच्चों का परीक्षा था उन्हें परीक्षा दोबारा देना होगा। तो क्या ये सभी बच्चों को देना होगा? नहीं, बिल्कुल नहीं। अगर आपका ये तीनों तारीख को परीक्षा था, मान लीजिए इन तीनों तारीख में से किसी भी एक तारीख को अगर आपकी परीक्षा थी, तो क्या आपको परीक्षा देना ही है? इस बात का पता आप कर सकते हैं अपने CTET के वेबसाइट से। अपने CTET के वेबसाइट पर जाइए, अपना Admit Card चेक करिए। अगर आपका Admit Card पर वही पुराना सेंटर का नाम, वही पुराना डेट नहीं दिखाई दे रहा है, कोई नया डेट है, कोई नया सेंटर का नाम है, इसका मतलब ये है कि आपका revised Admit Card आ गया है, आपको एग्ज़ाम देने जाना ही जाना है। लेकिन अगर आपका इन तीनों ही तारीख में से एक तारीख को परीक्षा था, लेकिन आपने अपनी जब वेबसाइट पर चेक किया तो आपका वही पुराना तारीख, वही पुराना सेंटर दिखा रहा है, इसका मतलब ये है कि आपको कोई एग्ज़ाम दोबारा नहीं देना है। आगे बात समझ में? नोटिस में बिल्कुल साफ-साफ लिखा हुआ है कि फ्यू सेंटर्स, यानी कि कुछ ही ऐसे सेंटर्स हैं जहां पर टेक्निकल इशू हुआ था। ठीक, दूसरा, इसमें साफ-साफ ये लिखा गया है candidate are informed to download the revised admit card. Bracket में if applicable भी लिखा हुआ है। वो इसलिए लिखा है क्योंकि अगर आपके लिए एप्लीकेबल होगा Admit Card तो आपका Admit Card शो करेगा, अगर नहीं एप्लीकेबल है तो नहीं करेगा। साफ साफ बात है। तो ज़रूरी नहीं है कि 11, 18 और 24 तारीख को आपका परीक्षा था, इन तीनों तारीख में से किसी भी तारीख को हो सकता है आपका परीक्षा। अगर था तो आपको एग्ज़ाम देने जाना ही है, ऐसा कोई ज़रूरी बात नहीं है। ठीक है, वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिए और ऐसे ही बहुत सारी वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए।